आज हमारे लिए Unit 7 का जो 3rd chapter है वो स्टार्ट करना है 3rd chapter का नाम है Evolution यानि की विकास इस chapter में हमारे लिए पढ़ना है कि किस प्रकार से प्रत्वी की उत्पत्ती हुई और अभी तक हम प्रत्वी पर जितने भी वस्तों देख रहे हैं चाहे वो जीवित हो या अजीवित हो उन सभी की उत्पत्ती कैसे हुई कैसे उनका विकास हुआ और आज का जो योग है यानि की वर्तमान योग तक का जो विकास है हमें वो पढ़ना है कि आदिम योग से वर्तमान योग तक किस प्रकार से विकास हुआ सबसे पहले हम इसमें पढ़ेंगे कि प्रत्वी जिस पर हम रह रहे हैं आपको पता है कि प्रत्वी ही एक मात्र ऐसा ग्रह है जिस पर अभी जीवन की संभावना पाई जाती है otherwise हम देखें कि मार्स यानि की जो मंगल है उस पर भी ऐसी संभावना मिल रही है फिर भी उतने अच्छे से अभी साइंटिस्ट इसको प्रूफ नहीं कर पाई कि हम मंगल पर भी रह सकते हैं तो हमें इसी को पढ़ना है कि हमारी जो प्रत्वी है एक मात्र ऐसा ग्रह है जिस पर जीवन की संभावना है हम जीवित रह पा रहे हैं और इसका एक कारण है कि जो प्रत्वी है उस पर परियाप्त मात्रा में हमारी जीवन की जो मूलभू तावश्यक्ताएं हैं उनको पूरा करने के परियाप्त मात्रा में साधन उपलब्ध है जैसे कि हम बात करें कि हमारे लिए सबसे जादर जो जरूरी है वो है oxygen जो कि हमारी जीवन दाहनी गैस कहलाती है oxygen की वगर हम जीवित नहीं रह सकते और living organism का जो non living organism है वो भी oxygen की वगर जीवित नहीं रह सकते तो इसमें हम पढ़ेंगे कि आखिर किस प्रकार से हमारी प्रत्वी के उत्पत्ती हुई क्या प्रत्वी पहले से ही ऐसी थी जैसे अभी हम देख रहे है या फिर इसका एक अलगी इतिहास था तो इसे आज हम समझेंगे इस चैप्टर में जिसका नाम है evolution या विकास विकास में हमारे लिए जिस प्रत्वी पर हम रह रहे हैं उसका विकास पढ़ना है कि कार्बनिक विकास हुआ उसका या रसायन बाद की थ्रोस का विकास हुआ या उसका धार्मिक बाद के अनुसार विकास हुआ कुछ जो scientist थे जैसे कि एक पादरी थे उनका नाम था France Lawrence उन्होंने कहा कि जो जीवन की उत्पत्ती है वो एक धार्मिक घटना है जिसमें स्रस्टी बाद आया है और स्रस्टी बाद के अनुसार ही प्रत्वी की उत्पत्ती हुई है लेकिन जो हमारे आधुनिक scientist थे वो यह मानने मैं बिल्कुल भी believe नहीं करते थे कि जो स्रस्टी बाद है उसके अनुसार ही प्रत्वी की origin या उत्पत्ती हुई है तो सबसे पहले हम देखेंगे कि प्रत्वी की उत्पत्ती कैसे हुई तो प्रत्वी की उत्पत्ती का एक बहुत बड़ा इतिहास है scientist का कहना है कि जो हमारी ब्रह्मांड है यानि कि जिस ब्रह्मांड का भाग हमारा मतलब जो हमारी प्रत्वी है वो जिस ब्रह्मांड का हिस ज़िसा है उस ब्रह्मान के उत्पत्ति आजिसे लगवग 15azpuch हुई और 15ड विलियन वर्ष जैसे हमारे ब्रह्मान के उत्पत्ति हुई बहुत ही गर्म-गैस का गोला था इस गर्म-गैस के गोले के लिए ईलेम कहा गया ईलेम और बहुत सारे साइंटिस्ट मैनली जो हमारे एविली मात्रे है एविली मात्रे जो हमारे साइंटिस्ट है मैनली उनका यही मानना है कि सबसे पहले प्रत्वी जो है वो एक बहुत ही बड़ा गर्म गैस का गोला था जिसमें Neutrons, Electrons, Protons ये सभी जो Fundamental Particles होते हैं ये सभी उपस्थिते देन इन Particles में Reactions होई, Reactions से बहुत सारे Atoms बने, Atoms के बाद Molecule, Molecule से Compound और Compound से Complex Compound बने और इन Complex Compound में, Complex जो Compound थे, उनसे ही ऐसी चीज़ों का विकास हुआ, जैसे कि जल है, H2O है, ये Hydrogen और Oxygen के Atom, जब एक Fix Ratio में मिले, जब वो Water का Formation हुआ, और हम जीवित रह पाए, तो Abilie मात्री जो Scientist थे, उन्हाने कहा कि जो प्रत्वी की उत्पत्ती है, वो Elam नामक एक पधार्ति से हुई है, और जो Elam है, उसकी प्रकृति इस प्रकार थी, कि वो बहुत ही जादा शौक्ड करेगी, Elam में कितना बड़ा गैस का गोला था, जिसका आप अंदाजा भी नहीं लगा सकते, और इस गर्म गैस के जो गोले का Temperature था, वो 5000 से 6000 degree Celsius था, माल दीजे, ये ह हमारा Elam है, इसका जो Temperature था, वो 5000 degree Celsius से 6000 degree Celsius था, और इस जब पधार्त में अचानक बहुत बड़े-बड़े पधार्त जो थे, वो इस Elam नामक गोले से टकराए, देन जब वो पधार्त इस गोले से टकराए, तो इसमें बहुत ही बड़ा एक विस्पोर्ट हुआ, एक भयांकर विस्पोर्ट हुआ, और इस विस्पोर्ट के लिए जो Scientist है, उन्होंने महा विस्पोर्ट कहा, यानि कि Big Bang Theory, Big Bang Hypothesis जिसे कहा गया, तो Big Bang Theory में यही था कि जो Elam था, वो एक गर्म गैस का गोला था, जिसमें बादल और बहुत सारे ऐसे सबस्टेंड थे, ऐसे पधार्त थे, जिनका बहुत ही जादा संघटे के साथ तक्राव हुआ, कोलाईजन के साथ टक्राव हुआ और इस कोलाईजन के कारण यह जो गोला था वो टूटकर बिखर गया और यह जो गोला था वो नो ग्रहों में बट गया जिसे हम वुद्ध शुक्र प्रत्वी मंगल अरुन वरुन यम की नाम से जानते हैं जैसे अभी प्रिजैंट में यम यान कि प्लूटो जो है वो ग्रहों की श्रेडी में नहीं आता इसलिए आप ग्रह ही बचे है तो एक और կाव उन्होंने बोला लॉलाला सना मफंट सायन्टिस्ट का लापलास लाफलास जो साइंटिस्ट थी उन्होंने बोला कि जो प्रत्वी है उसकी अत्पति एक ऐसे पधार्थ ऐसे गोले से हुई है जिसका नाम है नेबुला और ये जो नेबुला था वो बहुत ही जादा तेज गती से ऐसे राउंडेड मोशन कर रहा था और इसकी मोशन करने से जब इसमें कोलाइजन हुआ तो ये तोट गया और नौ ग्रहों में बट गया देन इसका जो बचा हुआ भाग था इसका जो बचा हुआ भाग था उसने सूरे का रूप ले लिया यानि कि जो नेबुला था इस नेबुला से हमारे नौ ग्रहों की उत्पत्ती हुई और नेबुला का जो एक्स्ट्रा वाला पार्ट था यानि कि जो शेस भाग बचा था उस शेस भाग से सूरे की उत्पत्ती हुई अब इसके बाद साइंटिस्ट ने ये भी पता कर लिया था कि किस प्रकार से मतलब कि इसकी ग्रहों की उत्पत्ती हुई और इनी ग्रहों में एक बहुत ही जो इंपोर्टेंट ग्रह है जिस पर अभी हम जीवन्यापन कर रहे हैं उसका नाम अर्थ है यानिकी प्रत्वी तो साइंटिस्ट ने ये भी मतलब अनलाइसिस कर लिया था उस टाइम कि जो अर्थ है उसकी उत्पत्ती 300 से 300 करोड वर्ष पूर्व हुई और इसके बाद जो साइंटिस्ट थी उन्होंने कहा कि ये जो प्रत्वी है ये ही इग्मात्य सग रहे हैं जिस पर हम रह सकते हैं औक्सीजन भी इस पर है और खाने योगी जो संसाधन है खादे संसाधन भी परियाप मात्रा में इसमें उपस्तित हैं फिर इसके बाद एक और यहां पर टर्माया कि साइंटिस्ट ने फिर सोचा कि ठीक है हमने प्रत्वी की ओरिजिन को देख लिया कि वो किस टाइप से उ जो थे वो यह बिग बैंक थियोरी को मानने तयान नहीं थे उन्होंने रसाइनवाद को रसाइनवाद को ही इसका बहुत ही बड़ा प्रूफ माना की रसाइनिक जो पधार्थ थे उन्हें रासानिक अभी क्रियाओं के कारण ही प्रत्वी की उत्पक्ति हुई अब इसके बाद जो साइंटिस्ट थे उन्होंने बताया कि जो अर्थ है अर्थ से जो सन की दूरी है अर्थ से सन की बीच का जो डिस्टेंस ही यानि कि यदि हम अर्थ मनलब प्रत्वी से सन पर जाना चाहें तो इन दोनों की बीच की जो दूरी है वो 15 करोड किलोमेटर है 15 करोन किलोमेटर है और इसके बाद उन्होंने सोचा कि जब हम प्रत्वी से सूरे के बीच की दोरी को एनलाइसिस कर सकते हैं उसे ग्याद कर सकते हैं तो क्यों न हम प्रत्वी से जो हमारे चंद्रमा की दोरी है वो भी ग्याद करें प्रत्वी से जो हमारा मौन है आने की चंद्रमा इस चंद्रमा की जो दोरी है वो 4,84,000 किलोमेटर है और आपने देखा कि कितना ज़्यादा अर्थ और सन के बीच डिस्टेंस है और जो अर्थ और मौन है उसके बीच भी कितना बड़ा डिस्टेंस है आप कोई पता होगा कि जो हमारी अर्थ है वो एक ग्रह है एक प्लैनेट है और इस प्लैनेट के अराउंड यानि कि इसके चारों और यह हमारा जो अर्थ है इस अर्थ के चारों जो प्रत्वी है वो एक निश्चित मार्ग में गती करती रहती है और उसके चक्तर लगाती है परिक्रमा करती है और इसी कारण जो प्रत्वी है उसका एक मात्र जो नेचरल प्लैनेट है या प्राकृतिक प्लैनेट है वो चंद्रमा या मून को माना जाता है बैसे तो हर एक प्लैनेट के अलग-अलग चंद्रमा होते हैं जैसे कि मंगल के दो चंद्रमा है फोबोस और डोबोस इसी टाइप से जो हमारी अर्थ है उसका एक मात्र जो नेचुरल प्लैनेट है वो मून है और इस मून से इसके बीच की जो डिस्टेंस है वो चार लाग चौरासी हजार किलोमेटर है यानि कि इतनी बड़ी डिस्टेंस के बीच जो चंद्रमा है वो अराउंड करता है हमारी अर्थ की तो इस जीवन की उत्पत्ति किस प्रकार से हुई। जीवन की उत्पत्ति के बाद हमैं पढ़ना है कि जीवों का विकास कैसे हुआ। और जीवों के विकास के बाद हमें उन जीवों के रासायनिक संगठन को पढ़ना है तो इस चैप्टर में बहुत सारे साइंटिस्ट आए फ्रांसिसको रेड़ी और बहुत सारे ऐसे साइंटिस्ट आए मैसिलसन आए और मिलर और यूरे भी आए ऐसे बहुत सारे साइंटिस् हो गई लेकिन इस सिधुधान के लिए है पूर्ण तहां गलत माना गया डैनिस की सांटिस्ट ने रसाइनवाद से रिलेटेड कुछ एक्सपरिमेंट के जिस faço जिसना नहें भता है कि जो एक केमिकल कंपाॉण लेव उनग्यकल कंपाॉण से बने जैसी प्रोटीन है अमीनो एसेड्स है यह सभी बने दैन इनसे और्गानिजम बना और और्गानिजम से ही एक बोडी का फॉर्मेशन हुआ और प्रत्वी पर जीवन की उत्पत्ति हुई तो इवोलिशन जो चैप्टर है इसमें हम क्रम से पढ़ेंगे कि कौन-कौन से साइंटिस्ट आए और उन